सब्सक्राइब करिए Vk 24 STUDY ZONE को और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंचे सबसे पहले।
तो दोस्तों आज के इस क्विज़ में हम लोग हिंदी के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, जो कि पंद्रह क्वेश्चन हैं हिंदी वालों के लिए। काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी मेरे पास हिंदी के लिए कि मैं हिंदी के लिए क्विज़ बनाऊं, तो मैंने कोशिश की है पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पर बनाने की। उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आएंगे। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से ये ये क्वेश्चन लिए गए हैं, तो कुछ भी अपने मन से नहीं है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रखा है, सीधे सीधा आंसर बता दिया ताकि वीडियो को छोटी से छो, जितनी छोटी हो सके उतनी रखने की मैं यहाँ पर कोशिश की है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आएगी। शुरुआत करते हैं, लेते हैं अगर आप अपना पहला क्वेश्चन। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो पर लाइक करिए। एक क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ा है इस क्विज़ में, जिसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। शुरुआत करते हैं, लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, अनुरूप में कौन सा समास है। हमारे पास चार ऑप्शन हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम आपको लग सकता है, आप वीडियो को रोक के अपना आंसर बताइए। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, अव्ययी भाव समास। इसके बाद सेकंड वाला है, इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है। तो आसान सा है, इसमें से जो हिंदी सफ़ेद है वो तत्सम शब्द नहीं है, बाकी सभी क्षीर, मयूर और शीर्ष जो है तीनों के तीन तत्सम है। थर्ड वाला है, इनमें से कौन सा शब्द कर्मधारय समास का उदाहरण है, हमको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, अंधकूप। अगर अंधकूप को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जो इसका अंध है मतलब पूर्व पद है वो जो है विशेषण है, और इसका जो कूप यानी कि बाद का जो उत्तर पद है वो विशेष्य है। तो जैसा कि पता भी होगा कर्मधारय समास में जो है पूर्व पद जो है विशेषण होता है और उत्तर पद जो है वो विशेष्य होता है। तो यहाँ पर जो अंधकूप है वो कर्मधारय समास का एक उदाहरण हो गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, ससैया के दोहरे जो नावक के तीर में नावक का क्या अर्थ है। तो देखिए यहाँ पर जो इस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपको काफ़ी ज़्यादा जो है डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत है। तो फिलहाल अगर ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था और इसको बोर्ड ने कोई भी आंसर जो है यहाँ पर इसका नहीं दिया था, यानी कि उन्होंने कहा था कि ये क्वेश्चन जो है वो गलत पूछा गया है। तो मैंने आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन इसलिए दिया है क्योंकि आप देख सकते हैं कि इस तरीके के ना सिर्फ एक क्वेश्चन, ये तो चलिए आयोग ने गलत कह दिया कि हाँ भैया ये क्वेश्चन गलत हो गया, लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चन जो है इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं जिसमें कि आपको बहुत डिटेल में पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो ये चौथा क्वेश्चन मैंने इसीलिए डाला है बीच में कि आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को कि जिसको थोड़ा सा डिटेल में नॉलेज होगी वही जो है इसका अर्थ यहाँ पर समझ पाएगा या फिर बता पाएगा। हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। ये क्वेश्चन जो है आयोग की तरफ से गलत हुआ था, तो मैं आपको बता दूँ इसके बारे में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम है। तो जैसा कि आप देख के ही बता पाएंगे इसका जो तत्सम है वो है कुकुर। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, छाता। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, रघुवंश महाकाव्य में सर्ग हैं। तो रघुवंश महाकाव्य जैसा कि ज़्यादातर लोगों को पता ही होगा कि कालिदास का ये काव्य था, जो कि संस्कृत भाषा में कह सकते हैं आपकी सबसे उत्कृष्ट महाकाव्य इसको माना जाता है, रघुवंश महाकाव्य को। तो इसमें जो है उन्नीस सर्ग थे। तो यहाँ पर जो पूछा गया हमसे कि रघुवंश महाकाव्य में कितने सर्ग हैं, तो रघुवंश महाकाव्य में उन्नीस सर्ग है। तो यहाँ पर सही आंसर हो गया option B. Question number eight है, दुर्जन का संधि विच्छेद होगा। दुर्जन का संधि विच्छेद क्या होगा हमको बताना है। तो आप लोग आराम से इस वीडियो को रोक के आराम से संधि विच्छेद कर लीजिए इसका। इसका जो सही आंसर है वो है दो प्लस जन। तो ये जो है एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है इस तरीके के क्वेश्चन, तो आप इसको जो है याद कर लीजिए और समझ लीजिए अच्छे से। बेसिकली याद क्या करेंगे, इसको अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि संधि विच्छेद एग्जाम में आता ही आता है। और हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी भाव के सहयोग से रस की निष्पत्ति होती है, ये किसका कथन है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो कथन है ये भरत का प्रसिद्ध रस सूत्र है, यानी कि यहाँ पर पूछा गया किसका कथन है, तो ये जो है ऑप्शन बी यानी कि भरत। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेंथ है, नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी हमको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी 1893 ईस्वी में। तो ये जो 1893 में हुई थी, इसके जो प्रथम सभापति थे वो बाबू राधा कृष्ण दास थे, जो कि भारतेंदु जी के फुफेरे भाई थे। तो आप इस चीज़ को याद रखिएगा, काफ़ी कह सकते हैं आपकी एग्जाम में ये पूछा जाता है, अक्सर पूछा जाता है नागरिक प्रचारिणी सभा की स्थापना कब हुई थी। इसी तरीके से सेम टू सेम इसी तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप इसको याद रख लीजिए, 1893 ईस्वी में हुई थी। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ है, सरस्वती के चार पर्याय दिए गए हैं, इसमें से कौन सा गलत है हमको बताना है। अगर आप चारों ऑप्शन देखेंगे तो आप देखेंगे कि भारती, शारदा और बागेश्वरी जो है ये चार तीन के तीन जो है सरस्वती के पर्याय हैं, जबकि अगर हम बात करें भामा की तो भामा सरस्वती का पर्याय नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां है, हिंदी नए चाल में ढली, भारतेंदु की यह पंक्ति किस पुस्तक से ली गई है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, कालचक्र से। तो भारतेंदु ने अठारह सौ तिहत्तर में लिखी थी ये पुस्तक कालचक्र की भूमिका, तो उसमें इन्होंने लिखा था कि हिंदी नई चाल में ढली। क्वेश्चन नंबर तेरहवा है, मृगावती के लेखक हैं, तो मृगावती के लेखक कौन है हमको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, कुतुबबंद। तो बेसिकली ये जो मृगावती है ये एक प्रेम कथा है, तो ये लिखी थी कुतुबबंद ने। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा तत्सम है हमको बताना है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, क्षत्रिय। तो क्षत्रिय जो है वो तत्सम है और बाकी सभी जो है तद्भव हैं। तो आज का ये लास्ट क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर लेवल के एग्जाम में ये पूछा जाता है, और इसका आंसर आपको कमेंट करके मुझे बताना है कि इसका सही वर्तनी जो है यहाँ पर कौन सी है। तो I hope आपको ये पसंद आई होगी। मुझसे बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं हिंदी के लिए क्विज़ बनाऊं, तो मैंने कोशिश की है, उम्मीद करता हूं आपको ये पसंद आएगी। Thank you so much दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।